Hello friends, welcome to LK ACADEMY. मैं आकाश मेहता। आज हम डिस्कस करेंगे बजट पार्ट 3, राइट। बजट पार्ट 3 के अंदर जो बजट पार्ट 2 के अंदर हमने जहाँ से छोड़ा था वहाँ से कंटिन्यू करेंगे, राइट। हम एक्चुअली 7 प्रायोरिटीज़ जो गवर्नमेंट ने इस साल के बजट के अंदर दी है उसके बारे में डिस्कस कर रहे थे और उसमें से हमने 5 प्रायोरिटी के बारे में देख लिया था, 2 प्रायोरिटी बाकी है और उसके बाद बजट का पार्ट भी डिस्कस करना है इस लेक्चर के अंदर, राइट। ओके, कौन कौन सी 5 प्रायोरिटी हमने देख ली है और कौन सी 2 प्रायोरिटी अभी आज हम देखने वाले हैं उसके बारे में बात करते हैं। ओके, यस, देखो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट ने इस साल के बजट के अंदर 7 प्रायोरिटीज़ के ऊपर फोकस किया है। कौन कौन सी? Inclusive development, reaching the last mile, infrastructure and investment, unleashing the potential, green growth, youth power and financial sector. और उसमें से हमने ये 5 प्रायोरिटी के बारे में पार्ट बी के अंदर डिस्कस कर लिया है, राइट। अभी आज इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे कि गवर्नमेंट ने यूथ के ऊपर कैसे फोकस किया इस साल के बजट के अंदर और फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर कैसे फोकस किया है, और उसके बाद बजट का पार्ट बी डिस्कस करेंगे टैक्स के बारे में, बराबर ना, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स में क्या चेंजेस ले आए गए हैं। ओके, चलो अगर हम प्रायोरिटी 6 के बारे में बात करें तो किसके ऊपर फोकस किया गया है? यूथ पावर के ऊपर, राइट। और टू हेल्प द अमृत पीढ़ी, अमृत पीढ़ी मतलब जो आने वाले 25 सालों के अंदर देश को चलाने वाली है, बराबर ना, देश के अंदर मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन करने वाली है, उस पीढ़ी के बारे में बात चल रही है, बराबर ना। To help the Amrit Peedhi realise their dreams, the finance minister stress the already formulated national education policy which focus on skilling adopted economic policies that facilitate the job creation and supported business opportunities, बराबर ना। तो अमृत पीढ़ी को सपोर्ट करने के लिए फाइनेंस मिनिस्टर ने किसके ऊपर, अ, ज़्यादा फोकस किया है? न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो स्किल के ऊपर, अ, फोकस करती है, ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो जॉब क्रिएशन के ऊपर फोकस करती है और ऐसे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को यहाँ पे फोकस किया गया है, राइट। अभी कैसे फोकस किया गया उसके बारे में देखते हैं। तो अगर मैं यूथ के बारे में बात करूँ तो यूथ के रिलेटेड हमारे यहाँ पे कौन-कौन सी स्कीम्स हैं? तो पहली स्कीम है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0। Finance minister announce the launch of the Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana 4.0 which aims to skill lakhs of the youth within the next 3 years. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का 4.0 फोर्थ पार्ट लॉन्च किया गया और जिसका मेन एम क्या है? लैक्स ऑफ द यूथ को ट्रेन करना within the next 3 years.
The scheme will be emphasize the on-job training, industry partnership and alignment of the courses with the needs of the industry. It also includes the new age courses like the coding, artificial intelligence, robotics, mechatronics, internet of things, 3D printing, drones and soft skills. बराबर ना? तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 किसके ऊपर फोकस करेगा? यूथ को स्किल प्रोवाइड करने के लिए, बराबर ना? राइट। स्किल कैसे प्रोवाइड की जाएगी? तो ऑन जॉब ट्रेनिंग प्रोवाइड करके, इंडस्ट्री पार्टनरशिप करके, बराबर ना? तो जो इंडस्ट्री में रिक्वायर्ड है उसके, आ, उसके अलग से कोर्सेज कंडक्ट करके, बराबर ना? राइट। तो ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का 4.0 पार्ट लॉन्च किया गया है, जिसमें लैक्स ऑफ, अ, यूथ को ट्रेन करने की बात की गई है आने वाले 3 साल के अंदर। ओके, उसके अलावा दूसरा प्रोजेक्ट है हमारा skill India digital platform. A unified Skill India digital platform was launched to expand the digital ecosystem for enabling the demand-based formal skilling, linking with the employers including the MSMEs and facilitating the access to the entrepreneurship schemes. बराबर ना? यहाँ पे यूथ को डिजिटली स्किल प्रोवाइड करने की बात चल रही है, बराबर ना? तो एक प्लेटफॉर्म बनाने की बात चल रही है। एक्चुअली ऑलरेडी प्लेटफॉर्म बना चुके हैं स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म, बराबर ना? जैसे हमने कर्मयोगी मिशन के अंडर में देखा था ना, आई गॉट वाला प्लेटफॉर्म था जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को ऑनलाइन, अ, डिजिटल स्किल प्रोवाइड करने की बात चल रही थी, उसी तरीके से यूथ को ऑनलाइन डिजिटल स्किल प्रोवाइड करने के लिए स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया गया है, बराबर ना? राइट। ओके, उसके अलावा नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम ये भी लॉन्च किया गया है to provide the stipend support to the 47 lakh youth in the 3 years. Direct benefit transfer under a pan India national apprenticeship promotion scheme would be roll out, बराबर ना? तो नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के अंडर में यूथ को ऑन जॉब ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए अप्रेंटिसशिप प्रोवाइड की जाती है। देखो अप्रेंटिसशिप से फ़ायदा क्या होता है कि एक तो प्रैक्टिकल स्किल भी मिलती है और आपको सामने स्टाइपेंड भी मिलता है, बराबर ना? राइट। अप्रेंटिसशिप मतलब एक टेम्पररी जॉब होती है, लेकिन यहाँ पे आपको स्किल के साथ साथ स्टाइपेंड भी मिलता है। ओके, तो 47 लाख यूथ को अप्रेंटिसशिप प्रोवाइड करने का टारगेट है 3 साल के अंदर इस स्कीम के अंडर में, बराबर ना? उसके अलावा टूरिज्म की अगर बात करें हम, बराबर ना, तो वहाँ पे कैसे यूथ पावर के ऊपर फोकस किया गया है, तो 50 destinations will be developed as a complete package of the tourism, uh, इस स्कीम के अंडर में। Information on the physical connectivity, virtual connectivity, tourist guides, food streets and tourist security and other relevant aspect of the visitor experience for those 50 destinations would be made available through an app. Tourism के ऊपर एक, एक, एक एप्लीकेशन बनाई जाएगी जहाँ पे 50 डेस्टिनेशंस को पहले फोकस किया जाएगा और वो डेस्टिनेशन तक आपको कैसे पहुँचना है, वहाँ पे कैसे कनेक्ट होना है, वहाँ पे कैसे आपको गाइड्स का कैसा हेल्प मिलेगा, बराबर ना, वहाँ पे क्या क्या देखने लायक है, फूड स्ट्रीट वहाँ पे क्या खाने पीने का मिलता है, वो सभी चीज़ों को बारे में आपको एप्लीकेशन के माध्यम से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, बराबर ना, राइट। तो टूरिज्म के ऊपर फोकस करता हुआ एक एप्लीकेशन बनाया जाएगा, right. Also announce the advancements in the Dekho Apna Desh scheme to promote the tourism and encourage the people to explore the rich cultural heritage and diversity of the India, बराबर ना। तो देखो अपना देश स्कीम के अंडर में भी कुछ एडवांसमेंट अनाउंस किए गए हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म को प्रमोट कर सकें और हमारा जो रिच हेरिटेज है, हमारी जो रिच डाइवर्सिटी है उसको एक्सप्लोर कर सकें, बराबर ना। और उसके अलावा for integrated development of the theme based tourist circuit Swadesh Darshan scheme भी लॉन्च की गई है। स्वदेश दर्शन स्कीम आपको पता होगा कि बुद्ध सर्किट, राम सर्किट, बराबर ना, हेरिटेज सर्किट, तो यहाँ पे बहुत सारी सर्किट्स बनाई गई हैं ये स्वदेश दर्शन स्कीम के अंडर में कि अगर फॉर एग्जांपल किसी कोई पर्सन को हेरिटेज देखने का शौक़ है तो वो हेरिटेज सर्किट वाली एक ट्रेन रखी गई है कि जो सभी जो है हेरिटेज, हेरिटेज साइट्स है हमारे इंडिया के, वहाँ पे वो विजिट करवाएगी, बराबर ना। तो ऐसी सर्किट्स बनाई गई हैं स्वदेश दर्शन स्कीम के अंडर में टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, बराबर ना, ओके। और वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के अंडर में tourism infrastructure and amenities will also be facilitated in the border villages. तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के अंडर में है ना, जो बॉर्डर विलेज होते हैं ना उसको फोकस किया जाता है और उनको डेवलप किया जाता है, बराबर ना, राइट, ओके। तो यूथ के पावर के लिए एक तो अप्रेंटिस के ऊपर फोकस किया गया, अप्रेंटिसशिप के ऊपर, टूरिज्म सेक्टर के ऊपर फोकस किया गया, बराबर ना। उसके अलावा हाँ, स्किल के ऊपर फोकस किया गया है, बराबर ना। और एक नया कॉन्सेप्ट लाए हैं यूनिटी मॉल का। यूनिटी मॉल के अंदर क्या है कि देश के अंदर जितनी भी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट्स हैं, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट्स मतलब पता है ना आपको कि हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक प्रोडक्ट जिसके लिए वो फेमस है, बराबर ना, एक, उसको एक टैग दिया गया है कि भाई ये डिस्ट्रिक्ट का ये प्रोडक्ट है, बराबर ना। और उसके अलावा जितनी भी जीआई प्रोडक्ट्स है, बराबर ना, वो सभी चीज़ें एक मॉल के अंदर मिलेगी, बराबर ना। तो देश के अंदर GI products, one district one products, बराबर ना, मतलब ये जो हमारे ट्रेडिशनल प्रोडक्ट्स हैं, बराबर, उसका ज़्यादा सेलिंग हो सके, उनके जो कलाकार हैं, वो बनाने वाले जो कलाकार हैं उनकी ज़्यादा इनकम हो सके, इसके लिए एक ऐसा मॉल बनाया जाएगा कि जहाँ पे ये सब चीज़ें ही मिलेगी, बराबर ना, राइट। तो इसको क्या बोलते हैं, यूनिटी मॉल। तो यूनिटी मॉल का कॉन्सेप्ट बनाने की बात की गई है, बराबर ना, राइट। कहाँ पे बनाई जाएगी, तो स्टेट कैपिटल के अंदर, मोस्ट प्रोमिनेंट टूरिज्म सेंटर के अंदर, या तो फिर कोई फाइनेंशियल कैपिटल होगा कोई स्टेट का, वहाँ पे बनाया जाएगा, राइट, ओके।
ओके, और last but not the least seventh priority है फाइनेंशियल सेक्टर, बराबर ना। उसके ऊपर सरकार ने कैसे फोकस किया है उसके बारे में बात करते हैं। उसमें पहला टारगेट है MSME, credit guarantee for the MSMEs। अभी क्रेडिट गारंटी क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कोई बैंक ने, फॉर एग्जांपल कोई बैंक ने कोई एमएसएमई माइक्रो स्मॉल या तो फिर मीडियम एंटरप्राइज को कोई लोन दिया, बराबर ना, राइट। फॉर एग्जांपल 100 करोड़ का लोन दिया, लेकिन कोई एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से अगर ये संस्था बैंक को लोन रीपे नहीं कर पा रही है तो गवर्नमेंट बोलेगी बैंक को कि भाई तू मुझे लोन दे, राइट, अगर वो नहीं लोन पे रीपे कर रहा है तो मैं तुझे लोन प्रोवाइड करूँगा, बराबर ना। लेकिन कौन से फैक्टर की वजह से? एक्सटर्नल फैक्टर, मतलब कोई कोविड आ गया, कोई लॉकडाउन हो गया, राइट, कोई युद्ध की सिचुएशन हो गई, कोई मंदी की सिचुएशन हो गई, तब एक पर्टिकुलर सेक्टर की संस्था को मदद करने के लिए गवर्नमेंट बैंकों को बोलती है कि आप उसको लोन दीजिए, हम आपको अगर वो रीपे नहीं करेंगे तो हम आपको रीपे करेंगे। और इस चीज़ को क्या बोलते हैं? क्रेडिट गारंटी, बराबर ना। तो इसके लिए सरकार ने कितना पैसा अलोकेट किया है क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड करने के लिए, कौन सी संस्था को? एमएसएमई संस्था को। तो इस साल के बजट के अंदर 9000 करोड़ रुपीस अलोकेट किए गए हैं फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक, बराबर ना, राइट, ओके। और इसके अलावा सीनियर सिटीजन्स के ऊपर भी ज़्यादा फोकस किया है। सीनियर सिटीजन का जो मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट है for the senior citizen saving scheme वो 15 लाख से बढ़ा के 30 लाख कर दी गई है, बराबर ना। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम जो ये पोस्ट ऑफिस के अंदर है ना, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, बराबर ना, जहाँ पे अभी तक मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट कितनी थी 15 लाख रुपया, वो अभी बढ़ा के कितनी कर दी गई है 30 लाख रुपीज़, बराबर ना। The maximum deposit limit for the monthly income account scheme जो एम आई स्कीम है also enhance from 4.5 lakh to rupees 9 lakh for a single account and for a 9 lakh to rupees 15 lakh for a joint account. अगर आप सीनियर सिटीज़न हो, बराबर ना, और अगर आपने monthly income scheme post office के अंदर खुलवाई है तो एज अ सीनियर सिटीज़न आप मैक्सिमम पहले कितना डिपॉजिट कर पाते थे 4.5 लाख, और ये लिमिट ऑलरेडी बढ़ा चुके थे 4.5 लाख टू 9 लाख रुपीज़, बराबर ना। अभी आप सीनियर सिटीजन हो तो आप कितना मैक्सिमम डिपॉजिट कर सकते हो 9 लाख रुपीज़, बराबर ना। अगर आपका सिंगल अकाउंट है, अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो आप कितना मैक्सिमम डिपॉजिट कर सकते हो 15 लाख रुपीज़, बराबर ना। तो ये सीनियर सिटीजन्स के लिए ये प्रावधान है, आपको ध्यान में रखना है। कौन कौन सी स्कीम के लिए? सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, ये भी पोस्ट ऑफिस की स्कीम है, और मंथली इनकम अकाउंट स्कीम, ये भी पोस्ट ऑफिस की स्कीम है, बराबर ना। उसके अलावा आज़ादी का अमृत महोत्सव महिला सम्मान बचत पत्र, बराबर ना। तो यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर ने प्रपोज किया है to introduce an investment scheme for the women investors for commemorating the Azadi ka Amrit Mahotsav, a one time new small saving scheme Mahila Samman saving certificate which would be available for a 2-year period up to the March 2025.
This will offer a deposit facility of up to rupees 2 lakh in the name of the women of or girls for a tenure of the 2 years at a fixed interest rate of the 7.5% with a partial withdrawal option. बराबर ना। यहाँ पे एक्चुअली क्या है फ्रेंड्स कि महिलाओं के नाम के ऊपर अगर आप, अ, इन्वेस्टमेंट करते हो इस स्कीम के अंडर में, कौन सी स्कीम है, महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट एक स्कीम है, उसके अंदर आप अगर इन्वेस्टमेंट करते हो महिलाओं के नाम के ऊपर, बराबर ना, कोई वुमेन या तो फिर अगर आपकी गर्ल चाइल्ड है उसके ऊपर, बराबर ना, तो, अ, दो साल के लिए आप दो लाख तक का इन्वेस्टमेंट कर सकते हो वन टाइम, और उसमें आपको एक फिक्स इंटरेस्ट रेट मिलेगा कितना परसेंट का, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का, बराबर ना। आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हो उसके अंदर, बराबर ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों ही स्कीम, बराबर, जो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर, अ, ली गई है। ओके, तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर हमने क्या पढ़ा कि एक तो एमएसएमई के लिए प्रावधान दिया गया है, उसके अलावा सीनियर सिटीजन्स के ऊपर फोकस किया गया है, और आज़ादी का अमृत महोत्सव महिला सम्मान बचत पत्र लॉन्च किया गया है, बराबर ना, राइट। ओके, अभी हम टोटल ओवरव्यू देखें, अ, ये पूरे बजट का फिस्कल मैनेजमेंट सरकार ने कैसे किया है। तो टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट टैक्स और नॉन टैक्स के माध्यम से कितना पैसा आने वाला है, twenty six lakh thirty two thousand two eighty one crore rupees, बराबर ना, इतना पैसा आने वाला है। टोटल कैपिटल रिसिप्ट्स कितनी होने वाली है, डेप्ट और नॉन डेप्ट को मिला के अट्ठारह लाख सेवेंटी थाउजेंड आठ सौ सोलह करोड़ रुपीस, बराबर ना। और टोटल खर्चा कितना होने वाला है, खर्चा होने वाला है forty five lakh three thousand ninety ninety seven crore rupees. और अगर हम बात करें कैपिटल एक्सपेंडिचर हम कितना करने वाले हैं, टेन लाख करोड़ रुपीस, बराबर ना। और इफेक्टिव कैपिटल, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना करने वाले हैं, thirteen point seventy lakh crore rupees, बराबर ना, राइट। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ओके ओके, तो अभी हमने देखा कि दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए हमारा फिस्कल डेफिसिट कितना होने वाला है, five point nine percent of GDP, बराबर ना। इतना टारगेट है कि फिस्कल डेफिसिट मतलब हम बाहर से कितना लोन लेने वाले हैं, five point nine percent of GDP का लोन लेने वाले हैं। और फाइनेंस मिनिस्टर ने टारगेट क्या रखा है कि हमारा फिस्कल डेफिसिट दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक कितना हो जाना चाहिए, four point five percent of GDP होना चाहिए, बराबर ना। अभी आई थिंक मैं ऐसा एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको ये सब समझ में आ रहा है। हमने बजट पार्ट वन के अंदर ये सभी के बारे में अच्छे से समझ लिया कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। और उसके अलावा fiscal deficit of the states, अगर हम फिस्कल डेफिसिट की बात करें तो states would be allowed a fiscal deficit of three point five percent of the GSDP. अगर स्टेट का खुद का जीडीपी, फॉर एग्जांपल, हर एक इंडिविजुअल स्टेट का जीडीपी को क्या बोलते हैं, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, बराबर ना। तो स्टेट्स का फिस्कल डेफिसिट कितना होना चाहिए मैक्सिमम, three point five percent of the GSDP, बराबर ना, राइट।
ये आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा टारगेट क्या है और स्टेट का जीडी, अ, फिस्कल डेफिसिट कितना होना चाहिए, बराबर ना। अगर हम 2014 से अब तक के अचीवमेंट्स के बारे में बात करें, बराबर ना, कि in the 9 years the Indian economy has increase in size from being the 10th largest economy to the 5th largest economy in the world, बराबर ना। उसके अलावा हमारी per capita income, per capita income क्या होती है फ्रेंड्स? पर कैपिटा इनकम होती है national income upon total population. National income upon total population वो हमारी पर कैपिटा इनकम होती है, बराबर ना, राइट। तो ये पर कैपिटा इनकम, अ, हमारी डबल हो गई है 2014 से लेके अब तक, कितनी हो, हो गई है? 1.97 लाख रुपीस, बराबर ना, 1.97 लाख रुपीस, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके ओके, अगर हम अलग-अलग योजना के अंदर जो बेनिफिट्स मिल चुके हैं, हमारी जो, अ, अचीवमेंट्स है उसके बारे में बात करें तो स्वच्छ भारत मिशन के अंदर अभी तक हमने 11.7 करोड़ हाउस होल्ड टॉयलेट्स बनाए हैं। उज्ज्वला योजना के अंदर हमने 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस प्रोवाइड किए हैं। कोविड वैक्सीनेशन के अंदर हमने 220 करोड़ कोविड वैक्सीनेशन, अ, कर दिया है अब तक 102 करोड़ पर्सन्स के, बराबर ना। प्रधानमंत्री जनधन बैंक अकाउंट्स की अगर बात करें तो 47.8 करोड़ अकाउंट्स हमने ओपन करवा दिए स्कीम के अंडर में। पीएम सुरक्षा बीमा एंड प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना के अंडर में हमने इंश्योरेंस कवर कर दिया है 44.66 करोड़ पर्सन्स का, बराबर ना। और उसके अलावा पीएम किसान सम्मान निधि, पीएम किसान के अंडर में हमने 2.2 लाख करोड़ अब तक ट्रांसफ़र कर लिए हैं 11.4 करोड़ फार्मर्स को, बराबर ना। तो ये हमारे अलग-अलग मेजर योजना के अचीवमेंट्स हैं। ओके, तो आई थिंक फ्रेंड्स आपको बजट के पार्ट ए के अंदर 7 प्रायोरिटीज़ के अंदर अच्छे समझ में आया होगा, बराबर ना। अभी हम बात करते हैं बजट पार्ट बी की, टैक्स प्रपोजल्स के बारे में। ओके फ्रेंड्स, चलो ओके, बजट पार्ट बी की बात करते हैं, बराबर ना। ओके, उसमें हम पहले बात करते हैं इनडायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स के बारे में। इनडायरेक्ट टैक्स कौन कौन से है, सबसे पहले तो हमको ये पता होनी चाहिए कौन कौन से इनडायरेक्ट टैक्स है फ्रेंड्स। तो इनडायरेक्ट टैक्स है custom duty, excise duty, GST, value added tax, ये सब इनडायरेक्ट टैक्स है, बराबर ना। देखो पहले ये एक्साइज ड्यूटी कब लगती है, कोई भी चीज़ की प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगती थी पहले। कोई भी चीज़ के प्रोडक्शन के ऊपर क्या लगती थी पहले, एक्साइज ड्यूटी। और एक्साइज ड्यूटी का पैसा कौन कलेक्ट कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। कौन कलेक्ट करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। कस्टम ड्यूटी कब लगती है, जब आप कोई इंपोर्ट या फिर एक्सपोर्ट करवाते हो तब क्या लगती है, कस्टम ड्यूटी लगती है। वैल्यू एडेड टैक्स वेट कब लगता है, अगर आप कोई चीज़ का सेलिंग करते थे अगर आप कोई चीज़ का सेलिंग करते हो, बराबर ना, तो क्या लगता है? वैल्यू एडेड टैक्स। क्या लगता है? वैल्यू एडेड टैक्स। और वैल्यू एडेड टैक्स का पैसा कौन कलेक्ट करता है? स्टेट गवर्नमेंट, बराबर ना। ओके, और जीएसटी की बात करें तो जीएसटी अभी देखो, अभी मात्र पाँच प्रोडक्ट के उत्पादन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है और सेलिंग के ऊपर वेट लगता है। बाकी सभी चीज़ों के प्रोडक्शन और सेलिंग के ऊपर क्या लगता है? अभी जीएसटी लगता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, बराबर ना, राइट। तो अभी जीएसटी प्रोडक्शन के ऊपर भी लगता है और सेलिंग के ऊपर भी लगता है। पहले क्या होता था, प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता था और सेलिंग के ऊपर वेट लगता था। एक्साइज ड्यूटी का पैसा कौन कलेक्ट करता था पहले? सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेलिंग का, वेट का पैसा कौन कलेक्ट करता था? State government. और अभी भी एक्साइज ड्यूटी और वेट लगता है, लेकिन मात्र पाँच प्रोडक्ट के ऊपर। आपका होमवर्क रहेगा कौन से पाँच प्रोडक्ट के ऊपर प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है और सेलिंग के ऊपर वेट लगता है, वो आपका होमवर्क रहेगा। और कस्टम ड्यूटी किसके ऊपर लगता है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर, बराबर ना। तो अभी इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर हम ये सब टैक्सेस के बारे में बात करेंगे। ओके, चलो सबसे पहले तो ग्रीन मोबिलिटी, सरकार ने इसके ऊपर फोकस किया है। कैसे फोकस किया है वो देखते हैं। To avoid the taxes on the blended compress natural gas, government exempt the excise duty on the GST paid compress biogas contain in it. देखो फ्रेंड्स, अभी मैंने बताया ना कि पाँच प्रोडक्ट ऐसे हैं कि जिसके प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है और उसके सेलिंग के ऊपर क्या लगता है, वेट लगता है। उसमें से एक प्रोडक्ट है नेचुरल गैस। पाँच में से एक प्रोडक्ट का नाम क्या है? Natural gas. नेचुरल गैस के प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है और उसके सेलिंग के ऊपर क्या लगता है? वेट लगता है। ओके, यहाँ पे सरकार ने क्या बोला है कि अगर नेचुरल गैस के अंदर कॉम्प्रेस्ड बायोगैस होगा, कॉम्प्रेस्ड बायोगैस, बराबर ना, तो कॉम्प्रेस्ड बायोगैस होगा उस नेचुरल गैस के अंदर, फॉर एग्जांपल नेचुरल गैस को ब्लेंड किया गया है कॉम्प्रेस्ड बायोगैस के साथ, बराबर ना, और कॉम्प्रेस बायोगैस के प्रोडक्शन के ऊपर तो हमने पहले से ही जीएसटी पे कर लिया है, राइट। तो ऐसे जीएसटी पेड किए हुए कॉम्प्रेस बायोगैस का यूज़ करके अगर नेचुरल गैस बनाया गया है तो ये नेचुरल गैस के ऊपर हम एक्साइज ड्यूटी नहीं लेंगे, एक्साइज ड्यूटी हम नहीं लेंगे। समझ में आया कि नहीं फ्रेंड्स ये विधान कि अगर नेचुरल गैस के अंदर कॉम्प्रेस बायोगैस है और कॉम्प्रेस बायोगैस के उत्पादन के ऊपर अगर आपने पहले से ही जीएसटी पे किया है तो वो कॉम्प्रेस बायोगैस वाला नेचुरल गैस के उत्पादन के ऊपर हम एक्साइज ड्यूटी नहीं लेंगे, गवर्नमेंट ने ऐसा बोला। समझ में आ गया? Okay, second, electronics. Mobile phone production in India has increase from 5.8 crore units valued at about rupees 18,900 crore in 2014-15 to 31 crore units. और उसकी वैल्यू कितनी है अभी? Two lakh seventy five thousand crore in finance year 2023। Mobile phone के प्रोडक्शन की वैल्यू अब 2023 के अंदर कितनी रही है, 2,75,000 करोड़। ये, ये, ये वो मोबाइल फ़ोन्स की वैल्यूएशन है जो इंडिया के अंदर बने हैं, right. To further deepen the domestic value addition in the manufacture of the mobile phones, relieving the custom duty on the import of the certain parts in inputs like the camera lens and continue the concessional duty on the lithium ion cells for batteries for the another year, बराबर ना। तो देखो 2014-15 के अंदर कितना मोबाइल फ़ोन का, अ, वैल्यूएशन था, मतलब कितने, कितने अमाउंट का, अ, मोबा-, मोबाइल फ़ोन्स इंडिया के अंदर बने, 18,900 करोड़ के, और अभी कितने बन रहे हैं, 2,75,000 करोड़ के मोबाइल फ़ोन्स इंडिया के अंदर बन रहे हैं। तो अभी उसको और ज़्यादा, अ, डीप करने के लिए बराबर सरकार ने क्या बोला कि ये मोबाइल फ़ोन हम इंडिया में बना रहे हैं, उसके लिए जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, हम, जो हम इंपोर्ट करवाते हैं उसके ऊपर हम ज़्यादा कस्टम ड्यूटी नहीं लगे लेके, बराबर ना। तो उसके अंदर हम रिलीफ देते हैं कुछ, अ, पार्ट्स के, अ, जो इंपोर्ट के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी लगती है उसके अंदर, राइट, ताकि वो और सस्ते अमाउंट में इंडिया के अंदर बन सके। ओके, ओके, अगर हम बात करें मेटल्स के अंदर तो exemption from the basic custom duty on the raw materials for the manufacture of the cold rolled grain oriented steel, ferrous scrap and nickel cathode is being continued to promote the availability of the raw material for the steel sector. देखो इंडिया सबसे लार्जेस्ट स्टील प्रोडक्ट, अ, प्रोड्यूसर है, तो उसको फर्दर, अ, इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पे जो स्टील के लिए जो रॉ मटेरियल है उसके ऊपर बेसिक कस्टम ड्यूटी अभी भी उसके ऊपर एग्जेम्पशन रखा गया है, कोई भी बेसिक कस्टम ड्यूटी, अ, नहीं लगाई जाती। अगर आपको स्टील डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करना है उसके लिए जो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है जो हम इंपोर्ट करवाते हैं उसके ऊपर सरकार ने अभी एग्जेम्पशन कंटिन्यूस रखा है, क्योंकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा स्टील का प्रोडक्शन करना है इंडिया के अंदर, बराबर ना। तो इसके लिए जो रॉ मटेरियल्स है उसके ऊपर हम कोई भी बेसिक कस्टम ड्यूटी नहीं ले रहे हैं अभी, बराबर ना, right. Compounded rubber, basic custom duty rate on the compounded rubber was increase from 10% to 25% और आप बोल सकते हैं 30 रुपीज़ पर के जी। सिगरेट्स की बात करें तो budget propose to revise a national calamity contingent duty on specified cigarettes upwards by about 16%। It was last revise 3 years ago, बराबर ना। तो देखो आपको पता है, अ, एक तो होता है जीएसटी कंपेंसेशन, ये हम कभी बात करें कि जीएसटी कंपेंसेशन क्या होता है, तो जीएसटी कंपेंसेशन के अंदर जो जीएसटी की वजह से जो नुकसान हुआ है, बराबर ना, राइट, उसको कंपेंसेट करने के लिए सरकार कोई ना कोई चीज़ों के अंदर कुछ स्पेसिफाइड चीज़ है, बराबर ना, उसके अंदर ज़्यादा टैक्सेस ले रही है, राइट, और उसमें से एक चीज़ है सिगरेट। ओके, आपको पता है जीएसटी कंपेंसेशन सेज जीएसटी कंपेंसेशन सेस, ये क्या होता है? सेस मतलब आपको पता है उपकर, बराबर। उपकर किसके ऊपर लिया जाता है? कर के ऊपर। सेस किसके ऊपर लिया जाता है? टैक्स के ऊपर, बराबर ना। तो बहुत सारी चीज़ों के अंदर सेस लिया जाता है, किसकी वजह से? जीएसटी को कंपेंसेट करने के लिए। जीएसटी की वजह से जो सरकार का नुकसान हुआ है उसको कंपेंसेट करने के लिए सरकार ये उपकर ले रही है, लेकिन कुछ स्पेसिफाइड चीज़ों के ऊपर ही ये लिया जाता है। और उसमें से एक चीज़ है सिगरेट, क्योंकि ये हेल्थ के लिए हानिकारक है। इसके लिए अगर आप इसको परचेस करोगे ना तो आप देखोगे उसके ऊपर जीएसटी का टैक्स तो लिया ही जाएगा, जीएसटी का टैक्स तो लिया ही जाएगा, बराबर ना। और ये जीएसटी के ऊपर जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लिया जाता है, राइट। और अभी सरकार ने क्या बोला कि हम नेशनल कैलामिटी कंटिजेंट ड्यूटी भी लेंगे, कितने तक की? सिक्सटीन परसेंट तक की, बराबर ना, राइट। तो अभी सिगरेट्स और महंगी बढ़ जाएगी, बराबर ना। ओके, अगर हम स्पीस, एक सिंप्लीफाई करें कि भाई कौन कौन सी चीज़ों के दाम कम होंगे और कौन कौन सी चीज़ों के दाम बढ़ेंगे, बराबर ना, तो उसके बारे में देखें तो मोबाइल फ़ोन सस्ते हो गए, लैब ग्रोन डायमंड सस्ते हो गए, बराबर ना, क्योंकि अभी हमने देखा लैब ग्रोन डायमंड को सरकार ने प्रमोट किया है एक्चुअली, बराबर ना, क्योंकि नेचुरल डायमंड, नेचुरल जो डायमंड है उसकी डिपोजिटरी कम होती जा रही है, राइट। उसके अलावा लिथियम आयन बैटरीज भी सस्ती होगी, raw materials for the electrical industry भी सस्ता होगा और टीवी भी सस्ते होंगे, बराबर ना। कौन सी चीज़ें महंगी होगी? तो cigarettes, silver, compounded rubber, right, jewellery, articles made from the gold bars, imported bicycles and toys, imported kitchen electric chimney और imported luxury cars in electric vehicles, बराबर ना। जस्ट आपको ये लिस्ट ध्यान में रखना है, ओके, कि कौन सी चीज़ें सस्ती होगी, कौन सी चीज़ें चीपर होगी, बराबर ना। Direct tax proposals, direct tax में कौन कौन से टैक्स आते हैं? इनकम टैक्स, कॉरपोरेट टैक्स, बराबर ना। इनकम टैक्स इनकम के ऊपर लिया जाता है, कॉरपोरेट टैक्स कंपनी के प्रॉफिट के ऊपर लिया जाता है, बराबर ना। फिर सिक्योरिटीज़ ट्रांजैक्शन टैक्स, एसटीटी, बराबर ना, राइट। तो ऐसे बहुत सारे डायरेक्ट टैक्स है, बराबर ना। आ, उसमें सरकार ने क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं उसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे सरकार ने कुछ फैक्ट्स बताए हैं कि टैक्स पेयर का जो पोर्टल है उसने रिसीव किया है maximum of 72 lakh returns in a day and proposed more than 6.5 crore returns in financial year 2023. The average processing period is reduced from 93 days in financial year 14 to 16 days in financial year 2023, and 45% of the returns were processed within 24 hours. ये एक्चुअली हमारे टैक्स सिस्टम की एफिशिएंसी के बारे में डेटा दिया है कि 2014 के अंदर अगर आपने फॉर एग्जांपल कोई टैक्स रिटर्न फाइल किया है तो पहले वो प्रोसेस होने में कितना टाइम लगता था, एवरेज 93 डेज़। अभी 2023 के अंदर अगर आप कोई टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हो, बराबर ना, तो वो प्रोसेस करने में कितना टाइम लगता है, 16 दिन, बराबर ना। और कभी कभी और उसमें से 45% तो टैक्स रिटर्न मात्र 24 आवर्स में उसका सेटलमेंट हो चुका है, बराबर ना। तो ये हमारी टैक्स सिस्टम की, टैक्स कलेक्शन सिस्टम की एफिशिएंसी दिखाती है, बराबर ना, राइट। ये टैक्स प्रपोजल्स के अंदर, डायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स के अंदर सरकार ने एमएसएमई के ऊपर कैसे फोकस किया है उसके बारे में देखते हैं। अगर कोई एमएसएमई उसका टर्नओवर 2 करोड़ तक का है और उसमें से भी कुछ प्रोफेशनल्स, अगर सर्टेन प्रोफेशनल्स जिनका टर्नओवर 50 लाख तक का है वो अवेल कर सकते हैं benefit of the presumptive taxation. अभी प्रिजम्पटिव टैक्सेशन क्या होता है कि अभी देखो कि फॉर एग्जांपल आपको कितना टैक्स पे करना है, बराबर, उसके लिए आपकी एक कंप्लीट इनकम आपको दिखानी पड़ती है, बराबर ना, राइट। और ये इनकम आपने लिख ली वो सरकार मंजूर कर लेगा ऐसा नहीं होता, बराबर ना, आपको साबित करनी पड़ती है, बराबर ना, आपको अकाउंटिंग करनी पड़ती है उसकी, उसकी, उसके पीछे, बराबर ना। उसके बाद आपको एक पर्टिकुलर डिजिट के ऊपर आना पड़ता है, तब उसके ऊपर टैक्स लगता है, बराबर ना। तो आपको अगर टैक्स पे करना है, बराबर ना, तो उसके लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा, अकाउंटिंग करनी पड़ेगी, उसका अच्छे से बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी। लेकिन ये प्रिजम्पटिव टैक्सेशन क्या होता है कि आप अपनी लमसम इनकम के ऊपर टैक्स पे कर सकते हो, आपको अकाउंटिंग दिखाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली मैं बोल सकता हूँ, बराबर ना, राइट। तो ये ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का एक पार्ट है, आप समझ लो, बराबर ना। तो इस साल के बजट के अंदर कि जो एमएसएमई जिसका टर्नओवर 2 करोड़ तक का है और जो प्रोफेशनल्स जिसका टर्नओवर 50 लाख तक का है, बराबर ना, उनको अभी टैक्सेशन करना है, लेकिन कैसा करना है, प्रिजम्पटिव टैक्सेशन टैक्सेशन करना है, बराबर ना, उनको कोई अकाउंटिंग दिखाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके अलावा अगर एमएसएमई का टर्नओवर 3 करोड़ तक का है और कोई प्रोफेशनल्स का टर्नओवर 75 लाख तक का है, बराबर ना, और उसके अलावा एक और भी प्रपोज किया है कि भाई अगर उन्होंने जितनी भी इनकम जनरेट की है कोई एमएसएमई ने या तो फिर कोई प्रोफेशनल ने, बराबर ना, और उसमें सभी इनकम में अगर कैश रिसिप्ट वो 5% से लेस है, मतलब अगर आपने 100 रुपया कलेक्ट किया है और कैश में मात्र 5 रुपये से कम पैसा कलेक्ट किया है तो आपके लिए लिमिट चेंज होके 3 करोड़ हो गई। एमएसएमई के लिए 3 करोड़ और प्रोफेशनल के लिए कितना, 75 लाख। ओके, समझ में आया। देखो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन मतलब आप टैक्स पे कर रहे हो लेकिन आपको अकाउंटिंग दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो एमएसएमई के लिए कितना लिमिट रखा गया है, 2 करोड़ रुपीस का टर्नओवर, और प्रोफेशनल के लिए कितना, 50 लाख का टर्नओवर। लेकिन अगर वो एमएसएमई ने या तो फिर अगर वो प्रोफेशनल ने जितना भी इनकम जनरेट किया है और वो कैश के माध्यम से उसने जो कैश रिसीप्ट ली वो पाँच परसेंट से कम है, तो उसके लिए लिमिट बढ़ के तीन करोड़ और सेवेंटी फाइव लाख रिस्पेक्टिवली हो गई। ओके, समझ में आया होगा, बराबर ना। ओके, कोऑपरेटिव सेक्टर के ऊपर कैसे फोकस किया है सरकार ने, उसके बारे में बात करते हैं। न्यू कोऑपरेटिव्स जिन्होंने मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी करना स्टार्ट किया इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक, वो बेनिफिट ले सकते हैं lower tax rate of fifteen percent. आपको पता है कि भाई कोई कंपनी होती है उसको कॉरपोरेट टैक्स भरना पड़ता है और कॉरपोरेट टैक्स की लिमिट कितनी है हमारे देश के अंदर, फिफ्टीन परसेंट टू फोर्टी परसेंट, बराबर ना। फिफ्टीन परसेंट किसको देनी होती है कि जो न्यू मैन्युफैक्चरिंग करता है, नई मैन्युफैक्चरिंग करता है उसको फिफ्टीन परसेंट, जो पुराना बिजनेस है उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट, और जो बाहर से आ, जो फॉरेन कंपनीज है जो इंडिया के अंदर काम करती है, बराबर ना, उसको कॉरपोरेट टैक्स कितना पे करना पड़ता है, फोर्टी परसेंट, बराबर ना। तो यहाँ पे अब तक क्या था कि नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को ही फिफ्टीन परसेंट कॉरपोरेट टैक्स भरना पड़ता था, लेकिन अभी इस साल के बजट के अंदर क्या बोला गया है कि जो कोऑपरेटिव सेक्टर के अंदर जो कंपनी काम करती है, जो कोऑपरेटिव जो नई ओपन हुई है, बराबर, और जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी करती है, बराबर ना, और अगर उसने रजिस्ट्रेशन किया है इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक, लेकिन वो अपना बिजनेस स्टार्ट करेगा इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक, बराबर ना, तो उसको कितना कॉर्पोरेट टैक्स भरना पड़ेगा, मिनिमम फिफ्टीन परसेंट, बराबर ना, राइट। ओके, स्टार्टअप्स के लिए क्या प्रावधान रखे गए हैं? तो स्टार्टअप्स के लिए अभी तक क्या था फ्रेंड्स कि अगर कोई स्टार्टअप एस्टैब्लिश होता है, नया स्टार्टअप, बराबर ना, तो वो एस्टैब्लिशमेंट के बाद दस साल के अंदर कोई भी तीन साल पकड़ सकता है कि जहाँ पे उसको कोई कॉर्पोरेट टैक्स भरने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो प्रावधान है और एक साल बढ़ाया गया है, बराबर ना, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से लेकर इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक और एक साल बढ़ाया गया है स्टार्टअप्स के लिए, बराबर ना, राइट। ओके, उसके अलावा the minimum threshold of ten thousand rupees for the T D S and clarifying the taxability relating to the online gaming was removed, बराबर ना। ओके, अभी फॉर एग्जांपल आप ऑनलाइन गेमिंग खेल रहे हो, बराबर ना, और ऑनलाइन गेमिंग खेल रहे हो, आपने वहाँ पे कोई अमाउंट जीता, बराबर ना, फॉर एग्जांपल एट थाउजेंड रुपीज़ आपने जीता, बराबर ना, और एट थाउजेंड रुपीज़ आप विड्रॉ करना चाहते हो, बराबर ना, राइट, अपने वो, वो वॉलेट के अंदर से, बराबर ना, तो आपके ऊपर टी डी एस कटेगा, टैक्स डिडक्शन एट सोर्स कटेगा। वैसे टी डी एस अगर आप टेन थाउजेंड तक के अमाउंट विड्रॉ करते हो तो टी डी एस नहीं कटता है, लेकिन ऑनलाइन गेमिंग के माध्यम से आपने जो भी पैसा जीता है, बराबर ना, अगर वहाँ से आप पैसा विड्रॉ करते हो तो टी डी एस लगेगा, बराबर ना, राइट। ये बजट के अंदर प्रपोजल रखा गया है। उसके अलावा अगर आप, आपके पास फिजिकल गोल्ड पड़ा है और उस वो आप कन्वर्ट करते हो, अ, इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसिप्ट के अंदर, जो गोल्ड बॉन्ड आता है उसके अंदर, बराबर ना, या तो फिर अगर आपके पास गोल्ड बॉन्ड पड़ा है, इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसिप्ट पड़ा है, उसको आप कन्वर्ट करते हो फिजिकल गोल्ड के अंदर, तो कोई भी कैपिटल गेन नहीं लगेगा, बराबर ना, will not be treated as a capital gain, बराबर ना, राइट। आपके पास गोल्ड पड़ा है, उसका आप फिजिकल गोल्ड में कन्वर्ट कर, अ, आप गोल्ड रिसिप्ट में कन्वर्ट करते हो, या तो फिर आपके पास गोल्ड रिसिप्ट पड़ा है इलेक्ट्रॉनिक, उसका आप फिजिकल गोल्ड में कन्वर्ट करते हो, आप, अ, आप ऐसा नहीं माना जाएगा कि भाई आपने गोल्ड को सेल किया, बराबर ना, राइट। तो capital gain, uh, as a capital gain वो ट्रीट नहीं किया जाएगा, राइट। अगर आप एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के, अ, अंदर जो आपका पैसा रह, रहा है और आप विड्रॉ करते हो, बराबर ना, और अगर आपके पास पान कार्ड नहीं है, बराबर ना, तो पहले कितना, अ, टी डी एस करता था, थर्टी परसेंट, अभी वो कितना कर दिया है, ट्वेंटी परसेंट, बराबर ना, ध्यान में रखना है, ओके। अगर हम पर्सनल इनकम टैक्स के अंदर सरकार के द्वारा कौन-कौन से प्रपोजल्स रखे गए हैं, बहुत ही बड़े प्रपोजल्स रखे गए हैं, उसके बारे में बात करते हैं। अंडर बजट दो हज़ार तेईस चौबीस tax rebate limit in the new tax regime was increase to rupees seven lakh, बराबर ना। Thus the persons in the new tax regime with income up to 7 lakh will not have to pay any tax, बराबर ना। अभी ये लाइन आपको अभी समझ में नहीं आएगी, पहले मैं आपको, अ, समझाता हूँ कि भाई ये टैक्स रिगमी क्या है। देखो फ्रेंड्स, अगर मैं पर्सनल इनकम टैक्स के स्लैब के बारे में बात करूँ तो 2020 के अंदर, 2020 से पहले तो ये ओल्ड वाला टैक्स रिगमी था। 2020 के अंदर दो टैक्स रिगमी आए, एक तो ओल्ड टैक्स रिगमी तो कंटिन्यू, कंटिन्यू चल रहा है और एक दूसरा है न्यू टैक्स रिगमी, बराबर ना। ओके, ये ऑप्शनल है, आप जो भी ऑप्शन करना चाहते हो आप उसके माध्यम से टैक्स पे कर सकते हो, बराबर ना। ओल्ड टैक्स रिगमी के अंदर क्या था कि अगर आपकी इनकम ढाई लाख, अभी हाँ for example old tax regime के अंदर अगर आप टैक्स पे करना चाहते हो तब आप कब एलिजिबल होते हो कि फॉर एग्जांपल आपकी इनकम पाँच, फॉर एग्जांपल आपकी इनकम नौ लाख रुपया है, कितनी, नौ लाख रुपया, और उसमें से आपने कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट किए हैं कि जिसके अंदर आपको टैक्स बेनिफिट मिल सकता है, और ऐसे फॉर एग्जांपल आपकी इन्वेस्टमेंट है दो लाख रुपये के, बराबर ना, तो आपकी टैक्सेबल इनकम कितनी होगी, सेवन लाख रुपीज़। और अगर आप ऐसी इनकम के ऊपर टैक्स पे करना चाहते हो, मतलब आप कौन से रिगमी के अंदर जाना चाहते हो, ओल्ड टैक्स रिगमी के अंदर, मतलब आपकी टोटल सैलरी में से अगर आप कुछ पैसा जो आपने कोई जगह पे इन्वेस्टमेंट किया है वो माइनस करके जो आप पैसा बचा उसके ऊपर टैक्स पे करना चाहते हो तो आप ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर टैक्स पे कर रहे हो ऐसा माना जाता है, राइट। और अगर आप कोई जगह पे इन्वेस्टमेंट नहीं दिखाना चाहते, आप अपनी नेट सैलरी के ऊपर ही टैक्स पे करना चाहते हो, तो आप कौन से टैक्स रिजीम के अंदर अप्लाई कर रहे हो? न्यू टैक्स रिजीम के अंदर। समझ में आया फ्रेंड्स? तो ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर इन्वेस्टमेंट दिखाया जाता है, न्यू टैक्स रिजीम के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं दिखा सकते। ओके, तो ये ओल्ड टैक्स रिजीम था, उसके अंदर क्या, अगर आपकी इनकम टैक्सेबल इनकम ढाई लाख तक की है तो आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है। अगर आपकी टैक्सेबल इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में होती है तो आपको कितना टैक्स पे करना होता है? फाइव परसेंट। अगर आपकी टैक्सेबल इनकम पाँच लाख से दस लाख के बीच में होती है तो आपको कितना टैक्स पे करना होता है? ट्वेंटी परसेंट। और अगर आपकी इनकम दस लाख से ऊपर चली जाती है टैक्सेबल इनकम तो आपको कितना टैक्स पे करना होता है? थर्टी परसेंट, बराबर ना? ओके, और ओके मतलब ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर कितने स्लैब्स थे? आप बोल सकते हो तीन स्लैब थे, बराबर ना? राइट। ओके, अभी ये टैक्स की गिनती कैसे होती है? चलो अभी ये ओल्ड टैक्स रिजीम को अच्छे से समझने के लिए आ, हम बास्केट बनाते हैं। टोटल हमने चार बास्केट बना दिए, एक दो तीन और चार बास्केट, बराबर ना? यहाँ पे नील टैक्स लगता है, यहाँ पे फाइव परसेंट, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट और यहाँ पे थर्टी परसेंट। नील टैक्स कब तक लगता है? जब तक आपकी इनकम टू पॉइंट फाइव लाख तक की हो। फाइव परसेंट कब तक लगता है? जब आपकी इनकम पाँच लाख तक की हो, बराबर ना? फिर ट्वेंटी परसेंट कब लगता है? जब आप जब तक आपकी इनकम दस लाख तक की हो, पाँच से दस लाख तक की, बराबर ना? और थर्टी परसेंट कब लगता है? जब आपकी इनकम दस लाख से ज़्यादा हो। ओके, अभी एक केस लेता हूँ। अगर एक पर्सन की इनकम पाँच लाख है, कितनी है? पाँच लाख है, तो उसके पाँच लाख मतलब उसके अंदर ढाई लाख आ गए, तो ढाई लाख तक तो उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, कितना? जीरो परसेंट, बराबर ना? बाकी का कितना बचा? बाकी का बचा ढाई लाख, उसके ऊपर कितना टैक्स लगेगा? फाइव परसेंट। कितना लगेगा? फाइव परसेंट। तो ये ढाई लाख के ऊपर फाइव परसेंट लगेगा, मतलब कितना हो गया? बारह हज़ार पाँच सौ रुपया। तो ये बारह हज़ार पाँच सौ रुपया उसको टैक्स पे करना है, टैक्स पे करना है, लेकिन सरकार उसको रिबेट दे देगी कितना रुपये का? बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का। क्योंकि सरकार ने बोला है कि वैसे आप ऐसा बोल सकते हो कि ढाई लाख तक का कोई टैक्स नहीं है, लेकिन आप अगर दूसरी भाषा में बोलो ना तो पाँच लाख तक की आवक टैक्स फ्री है, क्योंकि ढाई लाख से पाँच लाख का जो टैक्स लगा बारह हज़ार पाँच सौ का, वो सरकार रिबेट दे देगी। तो सरकार मैक्सिमम रिबेट कितना देगी? बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का। ओके, अगर कोई पर्सन की इनकम सात लाख रुपया है, अगर कोई पर्सन की इनकम कितनी है? सात लाख रुपया है, तो शुरुआत के ढाई लाख में तो कोई टैक्स नहीं लगेगा, बाकी के ढाई लाख के ऊपर कितना लगेगा? फाइव परसेंट। कितने लाख हो गए? पाँच लाख, बराबर। अभी कितने बचे? दो लाख बचे, बराबर ना। तो बाकी के दो लाख के ऊपर कितना परसेंट टैक्स लगेगा? ट्वेंटी परसेंट, बराबर ना। तो कितना टैक्स लगेगा? तो देखो यहाँ पे तो कोई टैक्स नहीं, यहाँ पे ढाई लाख पे फाइव परसेंट मतलब कितना? बारह हज़ार पाँच सौ, बराबर ना। और बाकी के दो लाख के ऊपर ट्वेंटी परसेंट मतलब कितना? फोर्टी थाउजेंड। तो टोटल वो पर्सन को कितना टैक्स पे करना पड़ेगा सात लाख के ऊपर? तब ये बारह हज़ार पाँच सौ गिना जाएगा, तब ये बारह हज़ार पाँच सौ गिना जाएगा और फोर्टी थाउजेंड भी गिना जाएगा, मतलब कितना पे करना पड़ेगा? Fifty two thousand five hundred rupees उसको पे करना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं? बराबर ना। तो अगर आपकी इनकम पाँच लाख तक की है तब तक आपको रिबेट मिल जाएगा, लेकिन अगर आपकी इनकम सात लाख ये है तो तब ये बारह हज़ार पाँच सौ रिबेट नहीं मिलेगा, तब ये भी गिना जाएगा और ये ट्वेंटी परसेंट भी गिने जाएंगे। ओके, ऐसा होता है टैक्स का कलेक्शन, बराबर ना, राइट। ओके, अभी सरकार ने ये दो हज़ार बीस के अंदर न्यू टैक्स रेट भी अनाउंस की है, बराबर ना। उसके अंदर सरकार ने टोटल छः स्लैब्स बनाए हैं कि, और यहाँ पे न्यू टैक्स रिगमी के अंदर आप कैसे कब अप्लाई करोगे? जब आप कोई इन्वेस्टमेंट नहीं दिखाना चाहते। तो अगर सरकार ने बोला है कि अगर आपकी इनकम ढाई लाख तक की है तब आपको कोई टैक्स नहीं पे करना। अगर आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में तो फाइव परसेंट, पाँच से साढ़े सात लाख के बीच में तो टेन परसेंट, साढ़े सात से दस लाख के बीच में तो पंद्रह परसेंट, और दस से साढ़े बारह लाख के बीच में तो ट्वेंटी परसेंट, साढ़े बारह से पंद्रह लाख के बीच में तो ट्वेंटी फाइव परसेंट, और पंद्रह लाख से अगर ऊपर है तो कितनी परसेंट? थर्टी परसेंट। ओके, यहाँ पे भी ऐसा है कि ढाई लाख तक को आपके कोई टैक्स पे नहीं करना, ढाई से पाँच लाख के बीच में फाइव परसेंट टैक्स पे करना है, लेकिन वो क्या मिल जाएगा आपको? रिबेट मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी बारह हज़ार पाँच सौ तक का रिबेट मिलता है, राइट। लेकिन यहाँ पे एक बेनिफिट क्या है कि अगर अभी यहाँ पे देखो, अगर आपकी इनकम पाँच लाख से पाँच लाख दस हज़ार रुपया है तो कितना टैक्स पे करना पड़ता है? ट्वेंटी परसेंट। यहाँ पे देखो कितना पे करना पड़ता है, मात्र टेन परसेंट, राइट। दस लाख तक यहाँ पे आपको कितना पे करना पड़ता है? पंद्रह परसेंट। यहाँ पे कितना पे करना पड़ता है? ट्वेंटी परसेंट। तो ये थोड़ा सा बेनिफिट है न्यू टैक्स रेगमी के अंदर, बराबर ना। ओके, अभी सरकार ने क्या बोला है कि भाई इस साल के बजट के अंदर कि ओल्ड टैक्स रिगमी तो यही चलेगा, यही वाला स्लैब चलेगा, लेकिन अगर कोई पर्सन न्यू टैक्स रिगमी पसंद करता है तो उसको अब तक अभी हम पाँच लाख तक टैक्स फ्री इनकम था ना, हम उसको बोलते हैं कि भाई अभी आ-, आपके पास से हम स-, अगर आपकी इनकम सात लाख तक की होगी ना तब तक हम आप, आपसे टैक्स नहीं लेंगे। कैसे? यहाँ पे स्लैब्स के अंदर भी चेंजेस किया गया है। पहले कितने स्लैब थे? एक दो तीन चार पाँच छः। अभी कितने स्लैब है? एक दो तीन चार और पाँच स्लैब है। सरकार ने पहला जो स्लैब है कि भाई पहले तीन लाख के ऊपर तो कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, तीन से छः लाख के ऊपर कितना टैक्स लगेगा? फाइव परसेंट। छः से नाइन लाख के ऊपर टेन परसेंट, नाइन से ट्वेल्व लाख के ऊपर पंद्रह परसेंट, बारह से पंद्रह लाख के ऊपर ट्वेंटी परसेंट और पंद्रह लाख के बाद थर्टी परसेंट। देखो यहाँ पे सरकार ने ऐसा बोला कि सात लाख तक हम आपके पास कोई भी टैक्स नहीं लगे। कैसे? अगर फॉर एग्जांपल कोई पर्सन की इनकम सात लाख रुपया है तो अगर मैं ये नए टैक्स के अंदर में शामिल होना चाहता हूँ तो कैसे क्लासीफाई होगा? तो पहले तीन लाख के ऊपर तो कोई भी टैक्स नहीं है, बराबर ना। फिर ये तीन से छः लाख के ऊपर कितना टैक्स है? फाइव परसेंट, बराबर ना। तो मतलब मैं बोल सकता हूँ ये तीन, तीन से छः लाख मतलब कितना लाख, तीन लाख के ऊपर फाइव परसेंट मतलब कितना हज़ार, पंद्रह हज़ार, बराबर ना। ओके, बाकी का एक लाख बचा, अभी बाकी का एक लाख बचा, उसके ऊपर कितना परसेंट टैक्स लगेगा? बराबर छः से नाइन लाख वाले में आएगा ना टेन परसेंट, बराबर ना। तो ये टेन परसेंट मतलब कितना, दस हज़ार। मतलब मैं बोल सकता हूँ कि सोलह हज़ार तक का टैक्स वो सरकार रिबेट देगी। समझ में आ रहा है कि नहीं फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके ओके, अभी रिवाइज टैक्स रिजीम के अंदर क्या बोल रहा है गवर्नमेंट कि पहले हम पाँच लाख तक आपको टैक्स फ्री इनकम प्रोवाइड करते थे, मतलब जो हम टैक्स कलेक्ट करते थे ये पाँच परसेंट आपको रिबेट प्रोवाइड करते थे, कब तक? जब तक आपकी इनकम पाँच लाख तक की है। लेकिन अभी हम आपकी इनकम सात लाख तक की होगी ना, आपने जो भी टैक्स आप, आ, आपका गवर्नमेंट को देने योग्य है वो हम आपको रिबेट दे देंगे, बराबर ना। समझ में आया कि नहीं फ्रेंड्स कि पहले कितना रिबेट मिलता था? बारह हज़ार पाँच सौ रुपया, बारह हज़ार पाँच सौ रुपया। अभी कितना रिबेट मिलेगा? देखो फिर से हम बास्केट बनाते हैं, यहाँ पे नील, यहाँ पे पाँच परसेंट और यहाँ पे फॉर एग्जांपल टेन परसेंट। यहाँ पे तीन लाख तक की इनकम होती है, यहाँ पे छः लाख तक की इनकम होती है और हमको यहाँ पे, अ, नौ लाख तक की इनकम होती है, बराबर ना। तो पहले तीन लाख के लिए तो कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। ओके, बाकी के तीन लाख के ऊपर कितना परसेंट लगेगा? फाइव परसेंट। फाइव परसेंट मतलब बोल सकते हैं फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ बाकी के तीन लाख के ऊपर। तो छः लाख के ऊपर कितना हो गया? फिफ्टीन थाउजेंड। अभी कितना बचा? और एक लाख बचा है क्योंकि सात लाख तक टैक्स फ्री इनकम है, तो बाकी के एक लाख के ऊपर कितना रहेगा? टेन थाउजेंड, एक लाख के ऊपर, हाँ मतलब टेन थाउजेंड, राइट। तो कितना भरना पड़ेगा? सोलह हज़ार। लेकिन ये सोलह हज़ार गवर्नमेंट आपको रिबेट दे देगी, क्यों? क्योंकि आपकी इनकम कितने लाख तक की है? सात लाख तक की है, बराबर ना। अगर आपकी इनकम आठ लाख हो गई, आठ लाख हो गई, बराबर ना, तो आपको ये सोलह हज़ार रिबेट नहीं मिलेगा, तब ये सब कुछ काउंट में होगा। समझ में आ रहा है ना फ्रेंड्स अभी, बराबर ना। तो अभी टैक्स फ्री इनकम बढ़ा दी गई है, पाँच लाख से करके सात लाख कर दी गई है, लेकिन कौन से रिगमी के लिए? न्यू टैक्स रिगमी में जो लोग शामिल थे उसके के लिए। जो ओल्ड टैक्स रिगमी के अंदर कंटिन्यू होना चाहते हैं उसके लिए ये स्लैब नहीं है, बराबर ना। ओके, अगर हम सरचार्ज की बात करें तो highest surcharge under the new tax regime has been reduced to 25% from 37% for people earning more, more than 5 crore. जो पीपल 5 करोड़ से ज़्यादा अर्न करते थे उनके ऊपर कितना सरचार्ज लगता था? 37%। अभी कितना लगेगा? 25%। लेकिन कौन से रिगमी के अंदर? न्यू टैक्स रिगमी के अंदर, बराबर ना। ओल्ड टैक्स रिगमी के अंदर तो ये वाला कंटिन्यूएशन में ही चल रहा है, बराबर ना, राइट। ओके, अगर मैं सरचार्ज के टेबल की बात करूँ तो अगर आप सरचार्ज कब लगता है? जब आपकी इनकम 50 लाख से ज़्यादा होती है। सरचार्ज किस, किस, किसके ऊपर लगता है? टैक्स के ऊपर लगता है, बराबर ना। तो 50 लाख तक का तो कोई सरचार्ज नहीं लगता, लेकिन अगर आपकी इनकम 50 लाख से ज़्यादा है, 50 लाख से 1 करोड़ के बीच में, तो ओल्ड टैक्स रिमी के अंदर 10% और न्यू टैक्स रिमी के अंदर कितना सरचार्ज लगता है? 10%। अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है तो 15% लगता है ओल्ड में भी और न्यू में भी। अगर आपकी इनकम 2 करोड़ और 5 करोड़ के बीच में है तो ओल्ड में 25% और न्यू में भी 25%। और अगर आपकी इनकम 5 करोड़ से ज़्यादा है तो ओल्ड में 37% सरचार्ज लगता है और न्यू में कितना लगेगा? मात्र 25%, बराबर ना, राइट। ओके, और डिफ़ॉल्ट टैक्स रिगमी, बराबर ना। अगर आप कोई डिफ़ॉल्ट टैक्स रिगमी का मतलब क्या होता है कि अगर आपने कोई, अ, पर्टिकुलर ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं किया कि भाई आपको ओल्ड रिगमी चाहिए कि भाई न्यू रिगमी चाहिए, तो बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा रहेगा? न्यू रिगमी रहेगा, ओल्ड रिगमी नहीं रहेगा, बराबर ना फ्रेंड्स। ओके, तो आई थिंक फ्रेंड्स आपको ये, अ, पर्सनल टैक्स प्रपोजल जो सरकार के द्वारा इस साल के बजट के अंदर दिए गए वो आपको अच्छे समझ में आए होंगे, बराबर ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके ओके, अगर मैं बजट की कुछ हिस्ट्री के बारे में बात करूँ तो बजट पहली बार कब इंट्रोड्यूस किया गया था? 7 अप्रैल 1860 के अंदर, बराबर ना। Scottish economist and politician James Wilson ने, अ, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर काम करते थे उन्होंने पहली बार बजट को प्रेजेंट किया था। First Indian budget of independent India वो प्रेजेंट किया गया इंडिया के first finance minister R K Shanmukham Chetty के द्वारा 1947 के अंदर। First Indian governor of the RBI who present the interim budget वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन के अंदर जो सी डी देशमुख के द्वारा प्रेजेंट किया गया। और first prime minister who presented the union budget Pandit Jawaharlal Nehru के द्वारा प्रेजेंट किया गया, कब? 1958-1959 के अंदर, बराबर ना। ब्लैक बजट कौन से बजट को बोला जाता है कि 1973-74 के अंदर जब बजट डेफिसिट 550 करोड़ का हो गया था, बराबर ना, राइट, तो उसको बोला गया ब्लैक बजट, बराबर ना। मैंने आपको फर्स्ट पार्ट के अंदर बजट डेफिसिट क्या था उसके बारे में समझाया था, प्लीज़ आप उसको रिवाइज कर दीजिए, तब आपको ये लाइन अच्छे से समझ में आ जाएगी, बराबर ना, राइट। 2016 तक बजट को ला-, लास्ट डे ऑफ फरवरी को प्रेजेंट किया जाता था, लेकिन 2016 के बाद, बराबर ना, 2017 से फर्स्ट डे ऑफ फरवरी को बजट को प्रेजेंट किया जाता है, बराबर ना। अरुण जेटली के द्वारा सबसे पहली बार फर्स्ट डे ऑफ द फरवरी को बजट प्रेजेंट किया गया था, बराबर ना। उन्नीस सौ उनसठ के अंदर मोरारजी देसाई जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने मैक्सिमम बार एक साल के अंदर दस बार बजट को प्रेजेंट किया था, बराबर ना। और 2017 से ही रेल बजट को मर्ज कर दिया Union Budget के अंदर, बराबर ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है। और निर्मला सीतारमन ने अपने फर्स्ट बजट के अंदर दो हज़ार उन्नीस के अंदर, बराबर ना, लेदर ब्रीफकेस को रिप्लेस करके बजट को बही खाता के अंदर लाना शुरू किया, बराबर ना। और हम 2020 से तो उसको पेपरलेस रिप्रेजेंट कर रहे हैं बजट को, बराबर ना, टैबलेट के अंदर, मेड इन इंडिया टैबलेट के अंदर, बराबर ना। Okay friends.